नमस्ते, तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं आपके पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। आई होप आपने लाइक कर दिया है, universe को ग्रैटिट्यूड सेंड कर दिया है। देखते हैं क्या है उनके दिल का हाल, क्या एनर्जी हमें यहाँ पर मिलती है, देखते हैं। पहला ही कार्ड है यहाँ पर ten of wands, Aries, Leo, Sagittarius, Ace of swords यहाँ पर आ चुका है। एक न्यू बिगिनिंग की एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है। वापस यहाँ पर है Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Aquarius, Gemini. वापस यहाँ पर है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी। कोई ऐसी बात हो सकती है जो आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला रही है, या ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपको बहुत गुस्सा आ रहा है किसी बात को लेकर। हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी। या तो आपके पर्सन गुस्से से लाल हो रहे हैं किसी बात को लेकर, या तो आपको किसी बात का गुस्सा आ रहा है, यहाँ पर गुस्से में लाल हो रहे हो किसी बात को लेकर। हो सकता है इस इंसान ने कुछ गलती कर दी जिसके ऊपर आपको बहुत गुस्सा है, नाराज़गी है, या ये किसी किसी के लिए वाइस वर्सा भी हो सकता है। हो सकता है आपके पर्सन के ऊपर अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां हैं। हो सकता है वो जहाँ पर काम करते हैं बहुत ज़्यादा वर्कलोड है। एक तरफ तो वो आपको टाइम देना चाहते हैं, इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं, और दूसरी तरफ हो सकता है कि आपके पर्सन को टाइम की कमी की वजह से वो आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि बहुत ज़्यादा इमोशंस हाई होने के बाद भी वो मतलब वो बहुत प्यारी प्यारी बातें करना चाहते हैं आपसे, लेकिन फिर भी टाइम की कमी की वजह से वो आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं। या आप ऑनलाइन कुछ ऐसा स्टेटस डाल रहे हो जिसके बाद आपके पर्सन को गुस्सा आ रहा है किसी बात को लेकर, किसी बात को लेकर वो नाराज़ हो रहे हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा ऑनलाइन देख रहे हैं, नज़र रख रहे हैं आपके ऊपर। और यहाँ पर जो एनर्जी है, एक तो इस इंसान को किसी एडिक्शन ने जैसे घेर लिया है, हो सकता है कोई एडिक्शन हुआ है इस इंसान को, या तो इस इंसान के लिए आपसे बात करना एक एडिक्शन हो सकता है। कोई ना कोई ऐसी बात घटित हुई है जिसकी वजह से ये इंसान जैसे कि बौखला गया है, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं। गुस्सा, बहुत ज़्यादा गुस्सा भी है इस इंसान को, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं। जिस तरह से आप एनर्जी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग पर्सनालिटी भी हो सकती है किसी किसी के लिए आपके पर्सन। किसी किसी के लिए हो सकता है सच्चाई के साथ जो एक न्यू बिगनिंग आप चाहते हो। हो सकता है इस इंसान ने कुछ झूठ बोला है, और अब कैसे आपका सामना करे या कैसे आपसे बात करे, ये बात इस इंसान को बहुत परेशान कर रही है। किसी किसी के लिए हो सकता है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा निगेटिव सोच में चलते हैं, निगेटिविटी इस इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा भरी है, इस वजह से इंसान हमेशा निगेटिव सोचता है, पॉजिटिव बातों को नहीं सोच पा रहा है इंसान। और एक तो इमोशंस बहुत है आपके लिए, ठीक है, ऊपर से जो नासमझी है, ऊपर से जो इंसान समझ नहीं पा रहा है इस रिश्ते में जो कुछ भी घटित हो रहा है उस बातों को या आपकी फीलिंग्स को जो इंसान समझ नहीं पा रहा है, उस वजह से इंसान को गुस्सा आ रहा है, ठीक है। कोई मेल फीमेल पर्सन हो सकता है जो इस इंसान को कंट्रोल कर रहा हो, जो इस इंसान से अपनी बातें मनवाने की कोशिश कर रहा हो, ऐसा भी किसी किसी के साथ रेजोनेट होगा। जो एनर्जी यहाँ पर है, आपके पर्सन ने आपको लेकर बहुत ड्रीम सजा है, बहुत सपने देखे हैं और वो उन सपनों को पूरा भी करना चाहते हैं। अभी इस वक्त अगर एनर्जी देखी जाए तो आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि वो आपके बिना रह तो नहीं पाएंगे, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि आपके पर्सन को लगता है कि जो जिम्मेदारियाँ उनके ऊपर हैं उन जिम्मेदारी को निभाने के लिए उनको बहुत टाइम देना पड़ेगा, इसलिए वो इसलिए वो कहीं आपको टाइम ना दे पाए और इस वजह से हो सकता है ऑलरेडी ऐसा कुछ हुआ है कि ये इंसान आपको टाइम नहीं दे पाया, इस वजह से आप रूठ गए हो, नाराज़ हो गए हो। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि इस इंसान के घर में कोई कमाने वाला नहीं है, या हो सकता है कि इंसान अपने घर वालों के प्रेशर में बहुत ज़्यादा है, हो सकता है घर वाले बहुत ज़्यादा फोर्स कर रहे हैं कि तुम कुछ कमाओ, और जिम्मेदारियाँ भी हो सकती है इस इंसान के ऊपर। और क्या है देखते हैं, क्लैरिफाई करते हैं इन सारे कार्ड्स को। कुछ बातें हिडन है वो बहुत जल्द सामने आने वाली हैं, और कुछ बातें ऐसी हो सकती है जो इस इंसान को भी परेशान कर रही हो, कुछ बातें ऐसी है जो आपको भी परेशान कर रही है। मे बी कुछ हिडन ट्रुथ हो सकता है, कोई सीक्रेट हो सकता है जो इंसान आपसे छुपाने की कोशिश कर रहा हो। आपके पर्सन का जो इंट्यूशन पावर है, इस इंसान को कुछ बताने की कोशिश ज़रूर करता है, लेकिन ये इंसान है कि सुनता नहीं है। ऊपर से यहाँ पर कुछ कुछ हिडन है, कुछ सीक्रेट भी है जो इंसान आपके सामने लेकर आना तो चाहता है लेकिन डरता भी है। कुछ जंजीरें हैं जैसे कि उन जंजीरों को तोड़ना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर बात ऐसी है कि हो सकता है कि इंसान बहुत सक्सेसफुल होना चाहता है। इस इंसान की लाइफ ऐसी है कि प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, ऑब्स्टिकल से भरा है, ठीक है। इस इंसान का जो रास्ता है, जो इंसान सक्सेसफुल होना चाहता है, जो उसका गोल जो है हासिल करना चाहता है, वो चाहे इस रिश्ते को लेकर हो, चाहे उसके ओवरऑल लाइफ के बारे में हो, जो ये इंसान पाना चाहता है उसमें बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स है। और हो सकता है कि कोई इस इंसान को या तो बहुत परेशान करता है या बहुत पावर चलाने की भी कोशिश करता है इस इंसान के ऊपर। इस इंसान को अपने डिसीजन लेना बहुत मुश्किल होता है। हो सकता है इस इंसान को मेंटली टॉर्चर किया गया हो, या इस इंसान को खुद ब खुद ऐसा फील होने लगा कि वो कुछ कर नहीं पा रहे हैं इस रिश्ते के लिए या अपने करियर के लिए। परेशानी है। और क्या है, और आपके पर्सन बहुत इमोशनल भी हो रहे हैं, उस परेशानी से बाहर भी निकलना चाहते हैं, एनजाइटी बहुत हो रही है, ओवर थिंकिंग बहुत हो रही है और किसी किसी के लिए आपके पर्सन का ये हीलिंग पीरियड भी हो सकता है, जहाँ पर इंसान खुद को हील करना चाहता है, अपने आप के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहता है, अपने प्रॉब्लम्स को जो ऑब्स्टिकल्स है इनके लाइफ में उसको समझना चाहता है। और हो सकता है अभी इस वक्त आपके पर्सन कोई स्टेप नहीं लेना चाहते, उनको लगता है ये सही समय नहीं है, किसी के साथ रेजोनेट होगा कि नई शुरुआत तो करना चाहते हैं लेकिन उनको डर भी लगता है। एक हीलिंग पीरियड भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है किसी किसी के लिए कि आपके पर्सन अपने आप को हील करना चाहते हैं। और इस इंसान को सक्सेस की खुशबू जैसे कि फील होती है कि हाँ वो सक्सेसफुल होकर रहेंगे चाहे जितने भी ऑब्स्टिकल्स हो। वो सफलता की खुशबू इस इंसान को फील होने लगी है। हो सकता है आपके पर्सन बहुत सपने देखते हैं, आपको लेकर ड्रीम करते हैं कि जब वो सफल होंगे, जो जब वो सक्सेसफुल होंगे तो वो आपके साथ कैसे ज़िंदगी, कैसा टाइम स्पेंड करेंगे, आप दोनों की लाइफ कैसी होगी, बहुत ड्रीम करते हैं। या इस इंसान के कोई हेटर्स भी हो सकते हैं, कोई जलने वाले हो सकते हैं जो इस इंसान के सफलता की खुशबू से खुश नहीं हैं। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। इस इंसान को बहुत ज़्यादा रोक टोक किया जाता है, इस इंसान को आगे बढ़ने से रोका जाता है। हो सकता है इंसान आगे बढ़ने की कोशिश करता है, इसको पीछे लेकर आते हैं जलने वाले हेटर्स। किसी किसी के लिए हो सकता है कि आप दोनों के रिश्ते में बहुत ऑब्स्टिकल्स है, घर वाले नहीं मान रहे हैं और आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि वो आपके लिए लड़ नहीं पाएंगे, हिम्मत हार रहे हैं। जैसे कि कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि डर लगता है उनको कि वो आपके लिए स्टैंड नहीं ले पाएंगे, वो अपने घर वालों के सामने आपके लिए लड़ नहीं पाएंगे। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है आपके पर्सन आपको ब्लॉक कर दिया है और अगर ब्लॉक किया है आपको तो बहुत जल्द आप अनब्लॉक होने वाले हो। एरीज लियो सैजिटेरियस है यहाँ पर, फायरी हो सकते हैं आपके पर्सन, गुस्सा आता हो इस इंसान को, ऐसा भी हो सकता है। बात बात पर आप दोनों के बीच में झगड़े होते हो, ऐसा भी हो सकता है। हो सकता है कि दोनों बहुत ज़िद्दी हो, दोनों को भी गुस्सा जल्दी आता है। हो सकता है किसी किसी के लिए आप बहुत इमोशनल हो और आपकी जो पर्सन है बहुत प्रैक्टिकल है, ऐसा भी हो सकता है। और ये इंसान प्रैक्टिकल है और आप इमोशंस में बहकर कुछ गलत डिसीजन अगर लेते हो तो ये इंसान बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ाहट होती है इस इंसान की। हो सकता है कि आप इमोशंस में बहकर खुद का नुकसान कर रहे हो, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं। या ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपके पर्सन ऐसा कुछ कर रहे हो। और क्या है, जिस तरह से यहाँ पर एनर्जी है ना गाइस, बहुत ज़्यादा इमोशनल लॉस दिखाई दे रहा है, ईगो बहुत ज़्यादा है, घमंड भी है और इमोशनल लॉस जो हुआ है आपके पर्सन बिल्कुल नहीं चाहते आपको खोना।
आपके पर्सन को ऐसा लगता है अब तक जो लॉस हुआ है इस रिश्ते में अब और नहीं होना चाहिए। आपके पर्सन आपको खोना नहीं चाहते हैं, वो आपको खोने के डर से भी डरते हैं। आज जो भी हालात है आप दोनों के रिश्ते में, आपके पर्सन इस हालात को चेंज करना चाहते हैं। तो इमोशनल लॉस हुआ है, चाहे आपका हुआ है चाहे आपके पर्सन का हुआ है, अगर आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि उनका इमोशनल लॉस हुआ है तो वो खुद को हील करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं। अगर उनकी नज़र में आपका इमोशनली लॉस हुआ है तो वो आपको हील करने की पूरी पूरी कोशिश करने वाले हैं। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके जो पर्सन है खुद ही आपकी ज़िंदगी से दूर चले गए। हो सकता है इस इंसान ने खुद ही आपसे बात करना बंद कर दिया और अब इस इंसान को आपसे दूर जाकर खुद ही पछतावा हो रहा है और बहुत जल्द वो आपकी तरफ वापस आना चाहते हैं। डिप्रेशन सा हाल दिखाई दे रहा है इस इंसान का, बहुत उदास है, नाराज़ है। किसी के साथ रेजोनेट होगा कि इनके घर वाले ही इतने ज़्यादा कंट्रोल करते हैं इस इंसान को कि इंसान परेशान हो चुका है और वो आप दोनों के रिश्ते को लेकर कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर हैं। कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन किसी इंसान को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। कोई ऐसी व्यक्ति हो सकती है जो इस इंसान को मेंटली टॉर्चर कर रही है। कोई ऐसी व्यक्ति हो सकती है जो इस इंसान को शायद किसी बात को लेकर बहुत परेशान कर रही है। यह इंसान जो भी काम करता है हो सकता है वहाँ पर इसके अगेंस्ट बहुत लोग जाते हैं। जैसे कि मैंने पहले बोला कि इस इंसान को सक्सेसफुल होना है और हो सकता है कि जलने वाले इस इंसान को आगे जाने नहीं देते। ये इंसान पूरी मेहनत करता है, अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देता है जो भी काम करता है उसमें। हार्डवर्क बहुत ज़्यादा करते हैं आपके पर्सन, लेकिन लेकिन जलने वाले इस इंसान को पीछे खींचने की कोशिश करते हैं। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर हैं। लिसन टू योर इंट्यूशन, आपका इंट्यूशन क्या कहता है वो सुनने की कोशिश करो। कोई आपको कुछ भी बोले, आपका इंट्यूशन अगर आपको कुछ बताता है तो उसके ऊपर आपको विश्वास करना होगा। हो सकता है कोई मिसगाइड कर रहा हो आपको, आपको अपने इंट्यूशन की सुननी है। अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हो, आपके ऊपर है, आप कितनी मेहनत करते हो, आप कितने एफर्ट डालते हो। और क्या है, बहुत लोग यहाँ पर ऐसे भी हो सकते हैं कि आप मेंटली थकान सी फील कर रहे हो, आपको थोड़ा मेडिटेट करने की आवश्यकता है, थोड़ा ध्यान धारणा करने की आवश्यकता, अपने आप को शांत रखने की आवश्यकता है। जब आप ध्यान धारणा करोगे, जब आप मेडिटेशन करोगे तो आपको खुद ब खुद सवालों के जवाब मिलेंगे जो आपके मन में सवाल हैं। और क्या है, और सक्सेस तो आपको मिलकर रहेगा। जो आप चाहते हो, जो आप हासिल करना चाहते हो वो आपको मिलकर रहेगा। ये आप ही के ऊपर है कि आप कितनी मेहनत करते हो और सक्सेस तो आप होकर रहोगे। सफलता आपको मिलने वाली है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई है। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।